दुर्ग जिले में कई दिनों से मोबाइल चोरी की घटना बढ़ती चारी है जिसको देखती हुए पुलिस ने कारवाई शुरू की और सभी गुम हुए मोबाइल की जानकारी साइबर सेल को भेजी जारे थी भुम हुए मोबाइल को खोजने के लिए दुर्ग पुलिस अधिक्षक प्रशान्त अग्रवाल एवं शहर पुलिस अधिक्षक संजैदरू एवं साइबर सेल की विशेश टीम गठित की गए थी टीम के वरिश अधिकारियों के आदेशा नुसार पुलिस ने गुम हुए मोबाइल की चान मिन शुरू की और दुर्ग भिलाई राचनान गाउं बालोग बेमे तरा और रायपुर के अलग-अलग शेत्रों से अलग-अलग कमपनियों के 105 नग मोबाइल बरामत किये हैं इसकी अनुमानित कीमत 15 लाख रुपय बताई जारी है मोबाइल बरामत होने के बाद मोबाइल धारकों को उनका मोबाइल पुलिस द्वारा वापस किया गया जोरान इसमें निरिक्षक नरेस पटेल, निरिक्षक गौराव तिवारी, चंद्रशेखर, बंजीर, दिनेश विश्व कर्मा एवं महिला रक्षक 38 सही की महत्वपोन सराहने भूनिका रही पिछले कुछ दिनों से साइबर से इसके और उनकी टीम जो बहुत हारे मोबाइल लोगों को इसकी कंप्लेंस आती हैं हमारे बाद तो उन सब पे साइबर से की पुलिस ने अभवर किया है और पिछले जेड़ दो मैनों में रगभग 105 मोबाइल की बरामत्गी जो गुम वे जो गए हैं तो भषu अप्ने फ्रवालाड की अर लोगों को मोबाइल वापस किया है कि मोबाइल बहुत ही की कडिशिव हindest Grade जो अपने साहत हम इसे रख जो कभी किसी ने उठा लिए कुई रख लिया तुकि वो जब यूज होता है तो पता चल जाता है ट्रैक हो जाता है जिन्होंने हमारे पास रिपोर्ट करी थी उन वैसे मोबाइल समय को सफान बहा हुआ जिए सर चाकुआ रोले जी सर बताइए जो दुरुजिले में लगाएं